नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अपने घरों में बहुत अच्छे से होंगे और सुरक्षित भी होंगे प्यार बच्चों, आज हम कक्षा दस्वी की समाजिक अध्यन की पाठे पुस्तक आर्थिक विकास की समझ का दूसरा अध्याई पढ़ेंगे जिसका नाम है आर्थ व्यवस्था की क्षेत्रक प्रिये बच्चों, किसे भी आर्थ व्यवस्था को समझने के लिए जरूरी होता है कि हम बहुतर तरीके से उसके क्षेत्रकों को समझ पाएं क्षेत्रकों का आर्थ है कि आर्थ व्यवस्था में किस परकार की सेवाई आत्वा किस परकार के कार्ये करने वाले लोग अपनी कितनी भूमी का निभा रहे हैं प्रिय बचो किसे भी आर्थ व्यवस्था में क्षेत्रकों का बहुत महत्व होता है या यूं कहिए कि अर्थ व्यवस्था इस बात पर निर्भर करती है कि किस क्षेत्र से अधिक्तम लाव जो है अर्थ व्यवस्था को प्राप्थ हो रहा है तो प्यारे बच्चो आईए अध्यन करते हैं अर्थ व्यवस्था के क्षेत्र कोंगा तो प्रिये बच्चों, अगर आप अपने आसपास के लोगों को देखोगे, तो आप उन्हें विभिन आर्थिक गतिविधियों में कार्यदत पाएंगे. इन में से कुछ गतिविधियां वस्तुओं का उत्पादन करती हैं, कुछ अन्य सेवाओं का स्रिजन करती हैं. ये गतिविधियां हमारे चारों और हर समय संपादित होती रहती हैं. हम इन गतिविधियों को कैसे समझ सकते हैं? इनहीं हम समझने के लिए कुछ तरीकों को अपनाते हैं, कुछ मापदंडों को आधार बनाते हैं. आखिर कौन से मापदंड हैं, जिनकी आधार पर विभिन समुहों में इन क्षेत्रकों को वर्गिक्रित किया जाता है. तो आईए जानने की कोशिश करती हैं, कि उदेश्य के आधार पर के इस तरीके से इन क्षेत्रकों को वर्गिक्रित किया जा सकता है. प्राकृतिक संसाधनों की पर्त्यक्ष उप्रयोग पर आधारित अनेक गतिविधियां हैं, जैसे कपास की खेती. यह एक मौसमी फसल है. कपास की बहुदों की व्रिधी के लिए हम मुख्यत है, नयकी पूरणत है. प्राकृतिक कारकों जैसे वर्षा, सूर्य का प्रकाश और जलवाई उपर निर्भर करते हैं. आते हैं, कपास एक प्राकृतिक उत्पाद है. इसी परकार डियरी उत्पादन में हम पश्यों की जैविक परकिरिया एवं चारा आधी की उपलवतता पर निर्भर करते हैं. आत जब हम प्रकृतिक संसाधनों का उपयोग करते किसी बस्तु का उत्पादन करते हैं तो उसे प्रात्मिक शेत्र की गतिविधियां कहा जाता है। वस्तु को इस क्शेत्र में शामिल करते हैं। अर्थात इस क्शेत्र में क्रिशी और अन्य सहाय क्शेत्र को को शामिल किया जाता है। द्वित्यक शेत्र की गतिविधियों के अंतरगत प्रकृतिक उत्पादकों की वीनिर्मान परनाली के जरिये अन्य रूपों में परिवर्तित किया जाता है। यह प्रात्मिक शेत्र के बाद अगला कदम होता है। यहां वस्त्मे सीधी प्रकृति से उत्पादित नहीं होती बलकि उनको निर्मित किया जाता है। इसलिए वीनिर्मान परकृतिया अपरिहार यह है। यह परकृतिया किसी कार खाना, किसी कारेशाला या घर में हो सकती है। जैसे कपास के पहदे से प्राप्त रेशे का उप्योग कर हम सूत काते हैं और कपड़ा बुनते हैं। गन्य को कच्चे माल के रूप में उप्योग कर हम चीनी तयार करते हैं। हम मिटी से इट बनाते हैं, इटों से घर बनाते हैं और भवनों का निर्मान करते हैं। चूकि यह क्षेत्र क्रम्षय सरवाधिक विभिन परकार के उद्योगों से जुड़ा हुआ है, इसलिए इसे और द्योगिक शेत्र भी कहा जा सकता है। प्रात्मिक और द्वित्यक शेत्र के अतिरेक्त आर्थिक गतिविधियों की एक तीसरी कोटी भी है, जो त्रित्यक शेत्र के अंत्रगत आती है, और उपर्योग दोग शेत्र कों से भिन है। ये गतिविधियां प्रात्मिक और द्वित्यक शेत्र के विकास में मदद करती हैं। ये गतिविधियां स्वत्य वस्त्यों का उत्पादन नहीं करती हैं, बलकि उत्पादन प्रकिरिया में सहयोग या मदद करती हैं। जैसे प्रात्मिक और द्वित्यक शेत्र द्वारा उत्पादित वस्तुओं को थोक एमम, खुदरा विक्रेताओं को बेचने के लिए ट्रकों अथ्वा ट्रेनों द्वारा परिवेहन करने की जरुरित पड़ती है। कभी-कभी वस्तुओं को गोदामों में भंडारित करने की आवश्यक्ता भी होती है। गतिविधियों के कुछ उधायन है। चुकि ये गतिविधियां वस्तुओं की बजाई सेवाओं का स्रेजन करती हैं, इसलिए त्रित्यक्षेत्र को सेवाक्षेत्र भी कहा जाता है। बच्चों, सेवाक्षेत्र में कुछ ऐसी एपरिहारिय सेवाएं भी हैं, जो पत्यक्ष रूप में वस्तों के उत्पादन में सहायता नहीं करती हैं। जैसे हमें शिक्षिकों, डॉक्टरों, धोबी, नाई, मोची, एवं वकील, जैसी व्यक्तिगत सेवाएं उपलब्ध कराने वाले और परशाशनिक एवं लेखा कर्ण कार्ये करने वाले लोगों की भी आवशिक्ता होती हैं। प्रिये बच्चों, आज का युग प्रध्योगीका का युग है। वर्तमान समय में सुचना प्रध्योगीकी पर आधारित, कुछ नमीन सेवाएं जैसे इंटरनेट कैफे, ATM भूत, कॉल सेंटर, सोफ्ट्वेर कम्पनियां आधी भी ही महतपुन हो गई हैं। इसलिए इन सभी सेवाओं को भी तृत्यक्षेत्र से जोड दिया गया है। प्रिये बच्चों, आए इसे और अधिक अच्छे से समझने के लिए इन तीनों क्षेत्रकों की तुलना करते हैं। प्रात्मिक, द्वित्यक और तृत्यक्षेत्र के विभित उत्पादन कारियों से काफी अधिक मात्रा में वस्त्वों और सेवाओं का उत्पादन होता है। साथ ही इन क्षेत्रकों में काफी अधिक संख्या में लोग वस्त्वों और सेवाओं के उत्पादन के लिए काम करते हैं। इसलिए अगले चर्ण में यह देखेंगे कि पते क्षेत्र में कितनी वस्त्वें और सेवाओं उत्पादित होती हैं। और कितने लोग उस क्षेत्रक में काम करते हैं। किसी अर्थ्ववस्था में कुल उत्पादन और रोजगार की द्रिस्टी से एक या अधिक क्षेत्र परधान हो सकते हैं। जबकि आन्यक्षेत्रक अपेक्षाकरत छोटे आकार के होते हैं। प्रियवच्चो आप सोचते होंगे कि हजारों की संख्या में उत्पादित वस्तों और सेवाओं की गणना करना असंभव कारिये हैं। यह ने केवल एक बहुत बड़ा काम है बलकि आप आश्चरिय चिक भी होंगे कि हम कारों या कम्प्योटरों, कीलों या फर्निचरों की संख्या का योगफल कैसे कर सकते हैं। यह अत्यांत बेतो की बात होगी, क्योंकि समानते इन सभी का अंदाजा लगाना उतना सरल कारे नहीं। आप बिल्कुल सही सोचते हैं। इस समस्या के समाधान के लिए अर्थ शास्त्रियों का सुझाव है कि वस्तों और सेवाओं का वास्त्विक संख्याओं का योग करने के स्थान पर उनके मुल्ले का उप्योग किया जाना चाहिए। जैसे यदि दस हजार किलोग्राम गेहु आठ रुपे प्रती किलोग्राम की दर से बेचा जाता है तो गेहु का मुल्ले असी हजार रुपे होगा। दस रुपे प्रती नारियल की दर से पाँच हजार नारियल का मुल्ले पचास हजार रुपे होगा। इसी परकार तीनों क्षेत्रकों की वस्तों और सेवाओं के मुल्य की गन्ना की जाती है और उसके बाद योगफल प्राप्त किया जाता है। ध्यान रखने वाली बात और सावधानी बर्तने वाली बात यह है कि उत्पादित और बेची गई परतीक वस्तु या सेवा की गन्ना करने की जरुरत नहीं है केवल अंतिम वस्तुओं और सेवाओं की गन्ना का ही ओचेते होता है जैसे की एक किसान किसी आटा मिल को आट रुपे प्रती किलोग्राम की तर से ग्यहू बेचता है मिल में ग्यहू की पिसाई होती है और बिस्किट कमपनी को आटा दस रुपे प्रती किलोग्राम की तर से बेचा जाता है बिस्किट कंपनी आटा के साथ चीनी एवं तेल जैसी चीजों का उप्योग करती है और बिस्किट से चार पैकेट साच रुपए में पंदरा रुपए प्रती पैकेट के हिसाब से बीचती है आते हैं बिस्कुट एक अंतिम उत्पाद है आर्थात वेहे वस्तु जो उप्भोगताओं तक सीधी पहुचती है अंतते उसे हम अंतिम उत्पाद केहती है केवल अंतिम वस्तु और सेवाओं की ही गण्ना क्यों की जाती है आईए इस बात को दिये गए उधारन से समझते है दिये गए उधारन में अंतिम वस्तु के विप्रीत ग्यहूं और आठा जैसी वस्तुएं मध्यवर्ती वस्तुएं है आईए जानते हैं कि मध्यवर्ती वस्तुएं अंतिम वस्तुमों और सेवाओं की निर्माण में इस्तेमाल की जाती है आंतिम वस्तों के मुल्य में मध्यवर्ती वस्तों का मुल्य पहले से ही शामिल होता है बिस्कोट उप्रोक्त उधारन में एक आंतिम वस्तो है जिसका मुल्य साथ रुपए में पहले से ही आठा का मुल्य शामिल है इसी परकार अन्य सभी मध्यवर्ती वस्तु का मुल्य भी शामिल होगा आते ग्यहूं और आठा के मुल्य की अलग-अलग गन्ना उचित नहीं है क्योंकि तब हम एक ही वस्तु के मुल्य की गन्ना कई बार कर चुके होंगे इसी लिए मैंने आपको बताया कि जब हम अन्तिम उत्पाद की गन्ना करते हैं तो उसमें हम केवल अन्तिम उत्पाद की मुल्य को ही शामिल करते हैं पहले ग्यहूं के रूप में फिर आठा के रूप में और अंतते अंतिम उत्पाद बिस्किट के रूप में मुल्य की कई बार गन्ना करना आर्थ विवस्था में भरम उत्पन कर देता है किसी विशेश वर्ष में परते क्षेत्रक द्वारा उत्पादित अन्तिम वस्तुमों और सेवाओं का मुल्य उस वर्ष में क्षेत्रक की कुल उत्पाद की जानकारी परदान करता है तीनो क्षेत्रकों के उत्पादनों के योगफल को देश का सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं तो ये बच्चों ये बात बहुत अच्छे से समझने वाली है कि सकल घरेलू उत्पाद क्या है तो इसका उत्तर देखिए तीनो क्षेत्रकों के उत्पादनों के योगफल को देश का सकल घरेलू उत्पाद कहा जाएगा यह किसी देश के भीतर किसी विशेश वर्ष में उत्पादित सभी अंतिम वस्त्वों और सेवाओं का मुल्य होता है सकल घरेलू उत्पाद आर्थ व्यवस्था की विशालता परदर्शित करता है प्रिये वच्चो भारत में सकल घरेलू उत्पाद मापना एक कठिन कार्य है केंदर सरकार के मंत्राले द्वारा यह कार्य संपन किया जाता है यह मंत्राले राज्यों एहमं केंदर शाषित परदेशों के क्षेत्रकों के विभिन सरकारी विभागों की साहायता से वस्त्मों और सेवाओं की कुल संख्या और उनके मुल्य से संबंधित सूचनाए एकत्र करता है और तब जी डीपी का अनुमान लगाता है जी डीपी माइने ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट अर्थात सकल घरेलू उत्पार्थ क्षेत्रकों में इतिहासिक परिवर्दन समानत है आधिकांश विक्सित देशों के इतिहास में यहें देखा गया है कि विकाज की प्रारंभिक अवस्थाओं में प्रात्मिक क्षेत्रक ही आर्थिक सक्रियाता को सबसे अधिक परभावित करने वाला क्षेत्रक होता है जैसे जैसे क्रिशी परणाली परिवर्थित होती है और क्रिशिक शेत्रक अधिक समृध होता है वैसे वैसे पहले की तुलना में अपेक्श्यक्रित अधिक उत्पादन होने लगता है प्यारे बच्चों, अब अनेक लोग दूसरे कारे करते हैं जैसे कुछ शिल्पी भी होते हैं, कुछ व्यापारी भी होते हैं, और समझने वाली बात ये है कि ये सभी प्रात्मिक शेत्र पर निर्भर करते हैं, क्रै विक्रे की गतिविधियां कई गुना बढ़ने लग जाती हैं, इसके अतिरेक्ट अनेक लोग परिवेहन, परशाशक और सैनिक कारे आधी से जुड़े होते हैं, फिर भी इस अवस्था में आधिकांश ते उत्पादित वस्थ्वें, प्रक्रेतिक उत्पाद जो प्रात्मिक शेत्र में आती थी और आधिकांश लोग इसी क्शेत्र में रोजगार करते थी, लंबे समय के बाद और विशेशकर वी निर्मान की नवीन परणाली के प्रचलन में आने से, या यूं कहिए कि ओद्योगी करण के आने से कारखाने आस्तित्व में आई, और उनका प्रसार होने लगा, जो लोग पहले खेती में काम करते थे, उनमें से बहुत अधिक अब क कारखानों में काम करने लगे हैं. प्रे बच्चों, आपने अक्सर देखा होगा कि आपके दादा-दादी, ना-ना-नानी गाओं में रहती हैं, और आप शेहर में किस वज़े से रहती हैं? क्योंकि आपके माता-पिता कहीं न कहीं, जो उनका पुष्टेनी काम था, यानि करना, या पशु पालना, उसे छोड़ कर एक नई कारे में विलिप्त हो गए हैं. जैसे, या वो कारखानों में काम करते हैं, या वो कहीं सरकारी नौकरी करते हैं, या फिर वो किसी कमपनी में कारे करते हैं. यहां आप यह देख सकते हैं कि जो प्रात्मिक्षेतर था, वो धीरे-धीरे दृत्यक्षेत्र में तबदील हो रहा है। उन्हें कारखानों में काम करने के लिए मजबूर किया गया या वो अपनी मर्जी से उस कारिय में लगे। लेकिन कुल उत्पाधन एमम रोजगार की द्रिष्टी से द्वित्यक्षेत्र सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है। इस कारण आतिरिक्ट समय में भी काम होने लगता है। इसका आर्थी यह है कि क्षेत्र कों का महतव परिवर्टित हो रहा है। विगत सो वर्षों में विक्सित दिशों में द्वित्यक्षेतर से त्रित्यक्षेतर की और पुनेह बदलाव हुआ है प्यारे बचों, आइए अब पढ़ते हैं उत्पादन में त्रित्यक्षेतर के बढ़ते हुई रुजान को अर्थात उत्पादन में तृत्यक्षेत्र का महतव क्यों बढ़ रहा है इस विशे में जानते हैं वर्ष 1973-1974 और 2013-14 के वीच 40 वर्षों में यदपी सभी क्षेत्र को में उत्पादन में व्रिधी हुई है प्रन्तु सबसे अधिक व्रिधी तृत्यक्षेत्र के उत्पादन में हुई है परिणामते है वर्ष 2013-14 में भारत में प्रात्मी क्षेत्र को प्रति स्थापित करते हुए तृत्यक्षेत्र सबसे बड़े उत्पादन क्षेत्र के रूप में उभ्रा है भारत में तृत्यक्षेत्र इतना महत्तपोर्ण क्यों हो गया है? इसके कहीं कारण है पहला किसी भी देश में अनेक सेवाओं जैसे हस्पताल, शेक्षनिक संस्थाईं, डाक एवंतार विभाग, ठाना, कचेहरी, ग्रामेन प्रशाशनिक कारियाले, नगर नीगम, रक्षा मंत्राले, परिवहन, बेंक, बीमा कम्पनियां इत्यादी की आवश्यक्ता होती है इन्हें बुनियादी सेवाईं माना जाता है, किसी विकाशील देश में इन सेवाओं के परबंधन की जिम्मेदारी सरकार उठाती है प्रात्मिक और द्वित्यक्षेत्र का विकास जितना लोग अधिक करेंगे, इन सेवाओं की मांग उतनी ही अधिक बढ़ जाती है सामाने सी बात है, आगर एक किसान के पास पहले मालीजी सोक इवंटल गन्ना होता था तो उसे जितने परिवहन की सेवाईं लेनी पड़ती थी, उनकी मांग तब बढ़ जाएगी जब वो और अधिक गन्ने का उत्पादर करना शुरू कर देगा तृत्यक क्षेतर जैसे जैसे आएम की और अगरसर होता है, कुछ लोग अन्य कई सेवाउं जैसे रेस्त्रा, परियचन, शापिंग, निजी हस्पताल, निजी वितियाले, व्यवसाइक परशिक्षन केंद्र इतियादे की मांग करना शुरू कर देते हैं प्रिये बच्चो, प्रात्मिक्षेतर और द्वित्यक्षेतर में होने वाले विकास का सीधा सम्मन्ध तृत्यक्षेतर के विकास से होता है आप नगरों में विशेशकर बड़े नगरों में इस परिवर्तन को देख सकते हैं भारत में सेवाक्षेत्र कई तरहां से लोगों को नियोजित करता है एक और उन सेवाओं की संख्या सिमित है जिन में अतियंत कुशल और शिक्षित शमिकों को रोजगार मिलता है और दूसरे और बहुत अधिक संख्या में लोग छोटी दुकानों, मुरमत कारियों या परिवहन जैसी सेवाओं में लगे हुई है आधिकार्शते है भारत में लोग कहानियों जित है भारत की संदरफ में एक उलेखनीय तथ यह है कि यदभी सकल घरीलू उतपाद में तीनों क्षेत्रकों की हिसेदारी में परिवर्तन हुआ है लेकिन फिर भी प्रात्मिक्षेत्र से रोजगार का ऐसा ही क्षेत्रक स्थानांत्रित नहीं हुआ है इसका कारण यह है कि द्वित्यक और तृत्यक्षेत्र में रोजगार की परियाप्त अवसरों का स्रिजन नहीं हुआ यद भी इस अवधी में वस्तुओं में ओद्योगिक उतपादन में तीन गुना से जादा व्रिधी हुई है परन्तु ओद्योगिक रोजगार में लगभग तीन गुना की व्रिधी हुई है तृत्यक्षेत्र में भी यही बात लागू होती है सेवक्षेत्र में भी उतपादन में चौदां गुना व्रिधी हुई है प्रन्तु रोजगार में पांच गुना कम वृथी हुई है। परिणाम तहट देश में आधे से अधिक श्रमिक, प्राथमिक क्षेत्र, मुख्यते क्रिशी क्षेत्र में काम कर रहे हैं। जिसका सकल घरेलू उत्पाद में योगदान लगभग एक छटा भाग है। इसकी तुल्ना में द्वित्यक्षेत्र और तृत्यक्षेत्र का सकल घरेलू उत्पाद में बाकी हिस्सा है। परन्तो ये क्षेत्र कम लोगों को रोजगार परदान करते हैं। क्या इसका अर्थ यह है कि क्रिशिक्षेत्र में लगे लोग श्रमिक अपनी क्षमता से कम उत्पादन कर रहे हैं। यदि आप कुछ लोगों को क्रिशिक्षेत्र से हटा देते हो तो भी उत्पादन प्रभावित नहीं होता है। इसकी वज़े जानते हैं आप। इसकी वज़े यह है कि इस तरीके की क्रिशिक्षेत्र में कहीं न कहीं आलप विरोजगारी या छुपी हुई विरोजगारी शामिल होती है। परतेक व्यक्ति काम कर रहा है, कोई विकार नहीं है। परन्तु वास्तव में उनका स्रम परियास विभाजित है। परतेक व्यक्ति कुछ न कुछ कारिये कर रहा है। परन्तु किसी को भी पूरण रोजगार प्रापत नहीं है। उधारन लेते हैं गाउं में रामलाल का परिवार रहता है और वह परिवार एक खेट पर काम करता है उसमें रामलाल भी काम करता है उसका बेटा भी काम करता है और कहीं न कहीं उसकी पत्नी भी उसी कारे से जुड़ी हुई है यदि उसका बेटा शहर जाकर नौकरी करना शुरू कर दे तो क्या आपको लगेगा कि कहीं जो उनका उत्पादन हो रहा था उसमें कमी आएगी? बिल्कुल नहीं ऐसा इसलिए क्योंकि कहीं न कहीं इस क्षेत्र में छुपी हुई बेरोजगारी परभाव डालती है जहां लोग परत्यक्ष रूप से काम कर रहे होते हैं लेकिन सभी अपनी क्ष्यमता से कम काम करते हैं इसी परकार की अल्प बेरोजगारी को छुपी हुई बेरोजगारी कहती हैं क्यूंकि उन लोगों की बिरोजगारी, जिनके पास कोई रोजगार नहीं है, और बेकार पैठे हुए हैं, वो खुली बिरोजगारी में शामिल नहीं होते. इस तरीके की बिरोजगारी को हम परच्छन बिरोजगारी भी कहती है अगर इसे सीधे और शाब्दी कर्थों में जानना है तो यूँ कहिए कि एक रोजगार पर कई लोग लगे हुए हैं और उन में से यदि कुछ अपना काम करना बंद भी कर दें तो उत्पादन पर उसका सीधे से कोई असर नहीं होता अर्थार वोव्यक्ति रोजगार तो कर रहा था लेकिन उतना ही उत्पादन तब होगा जब वोव्यक्ति कहीं और रोजगार राप्त कर लेगा और अक्सर हमारे ग्रामीन क्षेत्र में इस तरीके की बेरोजगारी की भरमार है यदि हम कुछ लोगों को क्रिशी क्षेत्रक से हटा कर उन्हें कहीं और समुचित रोजगार उपलवध करा दें तो भी क्रिशी उतपादन पर बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा कोई अन्य रोजगार करने से लोगों की आय से परिवार के कुल आय में व्रिधी होगी अल्प बेरोजगारी दूसरे क्षेत्रकों में भी हो सकती है उधारण के लिए सेवा क्षेत्रक के कुछ लोगों को सडकों पर ठेला खेचते हुए आपने देखा होगा जहां वो पूरा दिन बिताते हैं, परन्तु बहुत कम कमा पाते हैं. वे काम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनके पास कोई बहुतर अवसर नहीं है. अब सवाल उत्पन होता है कि अठरिक्त रोजगार का स्रिजन कैसे हो सकता है? हम बहुत सारे तरीकों से अल्ध ग्रामिन कषितरों में उन उद्योगों और सेवाओं की पहचान कर सकते हैं और उने बढ़ावा दे सकते हैं जहांपर बहुत सारे लोगों को नियोजित किया जा सकता है. सबजियों और क्रिशिगत उतपादों जैसे आलू, शकरकंद, चाबल, गेहू, टमाटर और फल इतियादी जैसे बाहरी बाजारों में बेचा जा सके के लिए परसंसकर्ण उद्योगों की स्थापना की जा सकती है. यहे और्ध ग्रामीन क्षेत्रों में स्थित, उद्योगों में रूजगार परदान करेगा. योजना आयोग वर्तमान में निती आयोग द्वारा किये गए एक अध्यन के अनुसार, आकेले शिक्ष्यक्षेत्र में लगभग 20 लाख रूजगार का स्रिजन किया जा सकता है. प्रिये बच्चों, इस पंक्ती से मैं आपको यहे बात बताना चाह रही थी, कि पहले जिसे हम योजना आयोग कहते थे, उसे अब हम निती आयोग की नाम से जानते हैं. इसी परकार, यदि हमें स्वास्थे की स्थिती में सुधार करना है, तो हमें ग्रामेन क्षेत्रों में काम करने वाले और अधिक डॉक्टर, नर्सों और स्वास्थे करमचारियों की आवशक्ता पड़ेगी. योजना आयोग के अध्यन के अनुसार यदि प्रियतन क्षेत्र में सुधार होता है, तो हम प्रती वर्ष 35 लाख से अधिक लोगों को आतिरिक तरूजगार परदान कर सकते हैं. कुछ सुझावों में अमल करें तो लंबा समय लगेगा जरूर, लेकिन सुधार अवश्य होंगे. आते, चोटी अवधी के लिए हमें कुछ दृत उपायों की आवशक्ता है. इसे ध्यान में रखते हुए केंदर सकार ने अभी भारत के लगभग 625 जिलों में काम का अधिकार लागू करने के लिए एक कानून बनाया है. इसे महात्मा गांधी रास्ट्रिये ग्रामेन रोजगार गरंटी अधिनियम 2005 कहा जाता है. प्रिये बच्चों दोबारा सुन लिजिए महात्मा गांधी रास्ट्रिये ग्रामेन रोजगार गरंटी अधिनियम 2005 क्या है? इसके अंतरगत ग्रामेन क्षेत्रों में वर्ष में 100 दिन की रोजगार की गरंटी दे गई है. यदि सरकार रोजगार उपलब्ध कराने में असफल रहती है, तो वहें लोगों को बिरोजगारी भत्ता देती है. प्रिये बच्चों, आईए अब बात करती हैं संगठित और असंगठित क्षेत्र के विभाजन की. संगठित क्षेत्र में वे उद्यम अथ्वा कार्य स्थान आती हैं, जहां रोजगार की अवधी नियमित होती है. यहां लोगों के पास सुनिश्चित काम होता है वेक्षेतरक सरकार द्वारा पंजीकृत होते हैं और उन्हें सरकारी नियमों और वी नियमों का अनुपालन करना होता है इसे संगठित शेतरक कहते हैं क्योंकि इनकी कुछ अपचारिक प्रकेरिया एवं कारे विधी है कुछ लोग किसी के द्वारा नियोजित नहीं होते बलकि वे स्वतेह काम करते हैं परन्तु वे भी अपने को सरकार के समाक्ष पंजीकरित कराते हैं और नियमों और वी नियमों का पालन करते हैं असंगठित क्षेत्र छोटी छोटी और विखरी इकाईयां होती हैं जो अधिकाश्टे सरकारी नियंतरन के बाहर होती हैं और इनका जो निर्मान होता है वह भी निजी हाथों में होता है इस क्षेत्र के नियम और वी नियमन तो होते हैं परंतु उनका अनुपालन नहीं होता है वे कम फेतन वाले रोजगार होते हैं और प्राय नियमित भी नहीं होते अब बात आती है कि इस तरह के क्षेत्रों में यानि असंगठित क्षेत्रों में श्रमिकों का सलेक्षन कैसे हो आपने बहुत सारी समस्याइं देखी जो असंगठित क्षेत्र में आती हैं जैसे कम वेतन देना, अधिक लंबे समय तक काम कराना, छुट्टियों का निर्धारन ना होना, तो इन सारी समस्याओं को दूर कैसे किया जा सकता है। इस क्षेतर से जुड़े हुई लोगों को सनरक्षन की आवश्यक्ता होती है। ग्रामीन क्षेतरों में असंगचित क्षेतर, मुख्यत, भूमिहीन किसान, श्रमिक, छोटे और सिमान्त किसान, फसल बटाई, दारों से रचित, लोग शामिल होते हैं। भारत में लगभग 80% ग्रामीन परिवार, छोटे और सिमान्त किसानों की श्रिणी में आती हैं। इन किसानों को समय से बीज उपलब्द नहीं होता, क्रिशे उपकरण इनके पास पूराने समय के हैं, साख, बंडारन, और सुविधाईं जो विप्णन के अंदर से सम्मंदित होती हैं, या फिर इन ही परियाप्त सुविधाईं उपलब्द कराने से सम्मंदित होती हैं, उ उसमें सुधार के लिए सरकार को विभिन परकार की सुविधाईं इस क्षेत्रकों को उपलव्द कराई जानी चाहिए। प्रिये बच्चों, आप बात आती है स्वामितव आधारित क्षेत्रकों की। स्वामित्व आधारित क्षेत्रकों की जब हम बात करते हैं तो दो तरहां की क्षेत्रक आते हैं एक सारवजनिक क्षेत्र और एक निजी क्षेत्र सारवजनिक क्षेत्र में आधिकांश्ते परिसंपत्तियों पर सरकार का स्वामित्व होता है और सरकार ही सभी सेवाईं उपलब्ध कराती है निजीक शेत्रक में परिसंपत्तियों पर किसी खास व्यक्ति का स्वामित्तव होता है और सेवाओं की वित्रण की जिम्मेदारी एकल व्यक्ति या कमपनी के हाथों में होती है कुछ गतिविधियां ऐसी हैं जिने सरकारी समर्थन की जरूरत पड़ती है निजीक शेत्रक उन उतपादनों और व्यवसायों को तब तक जारी नहीं लग सकते जब तक सरकार उन्हें प्रोतसाहित नहीं करती आधिकतर आर्थिक गतिविधियां ऐसी हैं जिनकी प्रात्मिक जिम्मिवारी सरकार पर निर्भर करती है पर इन पर व्यकरना सरकार की आनिवार्यता हो जाती है प्रिये बच्चो आपने अक्सर देखा है कि जब हम भारत की बात करती हैं तो छोटे किसान जब अपनी फसल उत्पादन करते हैं, तो सरकार कहीं न कहीं फसल का समर्थन मूले निर्धारित करती है। इसकी वज़य यही है कि सरकार कहीं न कहीं इस क्षेतर से जुड़े लोगों को प्रतजाहित करना चाहती है। प्रिय बच्चो तो आपने समझा कि किस तरीके से एक अर्थ ववस्था तीन मुखे क्षेतरों में बटी हुई है। प्रात्मिक्षेतर, द्वित्यक्षेतर और तृत्यक्षेतर आपने यह भी जाना कि बेरोजगारी कितनी तरह की होती है। एक होती है प्रिय बच्च बिरोजगारी, जिसका सामानत अर्थ है व्यक्ति को रोजगार ना मिलना। है व्यक्ति काम पर लगा भी हुआ है, लेकिन वह प्रच्चन बिरोजगार है। यानि अगर वो कहीं उस काम से हट भी जाता है, तो उस कारे के उत्पादन में कोई फर्क नहीं पड़ेगा. अध्याई के अंतिम भाग में आपने यह भी जाना कि संगठित क्षेत्र और असंगठित क्षेत्र क्या है? इसके अलावा स्वामित्तव के आधार पर सार्वजनिक और निजिक शेत्र क्या है? जब हम प्रकृतिक संसाधनों का उप्योग करके किसी वस्तु का उत्थुपादन करते हैं, तो उसे प्रात्मिक शेत्र गतिविधी कहा जाता है. प्रिय वच्चों, द्वित्यक शेत्र की गतिविधी किसे कहा जाता है? किसे तयार करते हैं? जी हाँ, गन्ने से. त्रित्यक शेत्र गतिविधीया स्वयम खालिस्थान का उत्पादन नहीं कहते हैं. प्रिये बच्चो मैंने आपको बताया था कि तृत्यक्षेत्र को हम सेवाक्षेत्र कहती हैं और इसमें किस चीज का उत्पादन सीधे नहीं होता जी हाँ वस्तूओं का अध्याई की शुरुवात में हमने पढ़ा था कि बिस्किट एक खालिस्थान उत्पाद है प्रिये बच्चो बिस्किट एक अंतिम उत्पाद है भारत में सकल घरेलू उत्पाद मापन जैसा कठिन कारिये खालिस्थान के मंत्राले द्वारा किया जाता है मैंने आपको बताया था कि ये कौनसे मंत्राले द्वारा किया जाता है? केंद्र सरकार द्वारा, संचालित, निती आयोग द्वारा. प्रिवच्चों आईए कुछ और प्रश्णों से पाठ को अधिक से समझते हैं. आपको दिये गए चार उत्रों में से सही उत्तर चुनना है. पहला है सरकार का, दूसरा है किसी व्यक्ति या कम्पनी का, तीसरा है दोनों का ही, और चोथा है दोनों में से कोई भी नहीं. प्यारे बच्चों इसका उत्तर होगा सरकार का. निजी क्षेत्रक में आधिकांश संपत्ती पर स्वामितव किसका होता है? निजे क्षेतर की बात कर रहे हैं, आपको सही उत्तर चुनना है व्यक्ति का या किसी विशेश कम्पनी का, सरकार का, किसी का भी नहीं, या दोनों का, हाँ, तिये बच्चों इसका उत्तर होगा किसी विशेश व्यक्ति अथ्वा किसी विशेश कम्पनी का. भारत में लगभग कितने प्रतिशत ग्रामीन परिवार, छोटे और सीमान्त किसानों की श्यर्णी में आती हैं 80 प्रतिशत, 70 प्रतिशत, 50 प्रतिशत या मात्र 10 प्रतिशत तो इसका सही उत्तर है 80 प्रतिशत लो कौन से क्षेत्रक, छोटी-छोटी और विखरी इकाईयों जो अधिकांश्ते सरकारी नियंत्रन से बाहर होती हैं, से शामिल होती हैं संगठित क्षेत्र, असंगठित क्षेत्र, दोनों क्षेत्रों में आथवा दोनों क्षेत्रों में नहीं प्रिये बच्चो इसका सही उत्तर होगा असंगठत क्षेत्र तो प्रिये बच्चो उमीद करती हूँ कि आपको इस अध्याय के माध्यम से समझ आ गया होगा कि क्षेत्रक जो हैं जाहे वो कात्मिक शेत्र हो, जाहे द्वित्यक शेत्र हो और चाहे सेवाघ्षेत्र हो क्या भूमी का किसी अर्थ व्यवस्था के लिए निभाते हैं इसके साथ ही आपने ये भी जाना कि इन कुछेत्रकों की वजह से उत्पन हुई कुछ समस्याईं जैसे वेरोजगारी की समस्या आपने उसका भी अध्यन किया और ये भी जानने का परियास किया कि सरकार इस तरीके की समस्याओं का निराकरण कैसे करती है प्रिय बच्चो इस पाठ के माध्यम से आपको ये भी अवश्य समझ में आ गया होगा कि संगठित क्षेत्र और असंगठित क्षेत्र कि क्या समस्याईं होती हैं या क्या उनके गुण होते हैं जिनकी वज़े से संगठित क्षेत्र की और लोग जाधा आकर शेत्थ होते हैं। उम्मीद करूँगी कि आप सभी जब अपने किसी करियर का चुनाव कर रहे होंगे, तो आप भी इन सभी विशेष्टाओं का ध्यान रखेंगे कि कौन सा क्षेत्र जो है किसी अर्थविवस्था के लिए क्या माइने रखता है। धन्यवान।